हेलो फ्रेंड्स, मैं Harish Sharma building Sanchalan channel से एक बार फिर आपके साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ETP के बारे में। एक्चुअली मेरी वीडियोस पर काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए हैं कि ETP के बारे में बताओ, तो मैं आज ETP के बारे में बताना बताने वाला हूँ। एक्चुअली ETP काफ़ी बड़ा चैप्टर है, यानी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं उसके बारे में, तो मैं ये दो या तीन वीडियो में फिनिश करूँगा। आज ये पहली वीडियो है, तो आइए स्टार्ट करते हैं ETP. पर एक चित्र बनाया हुआ है जो ओवरव्यू देगा आपको कि होता क्या है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ ETP. ETP कहाँ लगाया जाता है? Friends, ETP normally chemical removal के लिए लगाया जाता है और ETP जो लगाया जाता है ये इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादातर लगाया जाता है। रेजिडेंशियल सोसाइटी, कॉमर्शियल बिल्डिंग्स, इन सभी में, हाई राइज बिल्डिंग इसमें नहीं लगाया जाता। जहाँ सीवेज आता है वहाँ पर नहीं लगाया जाता है। सीवेज में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट यानी एसटीपी लगाया जा लगाया जाता है, जिसे मैं पहले बता चुका हूँ। इसमें लगाया जाता है effluent treatment plant. Effluent treatment plant किस टाइप की इंडस्ट्रियों में मिलेगा आपको? फ्रेंड्स, ये आपको केमिकल industry में मिलेगा, फार्मास्यूटिकल्स बोलते हैं इनको, और ये आपको टेक्सटाइल industry में मिलेगा, या जहाँ पर किसी भी असेट या किसी भी एपरेटस या किसी भी इंस्ट्रूमेंट पर कोटिंग होती है, यानी कोटिंग इंडस्ट्रीज या केमिकल जहाँ यूज होता है उन इंडस्ट्रियों में ये आपको मिलेगा। ये क्या करता है फ्रेंड्स, केमिकल को रिमूव करता है। ETP के द्वारा हम जो पानी प्रदूषित हो जाता है उस पानी को केमिकल दूर करते हैं, यानी पानी में से हम सारे केमिकल निकाल करके बाहर कर देते हैं ETP के थ्रू, और पानी हमारा स्वच्छ हो जाता है। फ्रेंड्स, होता क्या ETP, एक ओवरव्यू ले लेते हैं। फ्रेंड्स देखिए, ये मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है, एक चित्र बनाया हुआ है, आप इसे ऐसे समझ सकते हैं। देखिए ये क्या है, इनफ्लुएंट वाटर। इनफ्लुएंट वाटर मतलब हो गया फ्रेंड्स कि industry का दूषित जल। मैं लिख देता हूं, industry का दूषित जल या दूषित पानी। ठीक है फ्रेंड्स, इनफ्लुएंट वाटर ETP में आता है और उसके बाद इफ्लुएंट वाटर मिलता है। इफ्लुएंट वाटर होता है industry का साफ पानी जो ETP से गुजरता है, या इसको आप लिख सकते हो स्वच्छ पानी जो industry से निकलता है फ्रेंड्स। ठीक है, इस ETP में कई सारे प्रोसेस होते हैं जो हम आगे डीपली बात करेंगे अगली वीडियोस में। इसमें क्या है देखिए फ्रेंड, डोजिंग भी होती है। इसमें केमिकल डोजिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि केमिकल को रिमूव करने के लिए केमिकल ही काम आते हैं, तो केमिकल डोजिंग होती है। उसके बाद जो स्लज निकलता है वो भी निकलता है इसमें, एसटीपी की तरह स्लज भी निकलता है कुछ हद तक, लेकिन वो सीवेज वेस्ट नहीं होता, वो एक्चुअली industry से आया हुआ, उसमें आयरन होगा, कटर होगा, या जो पेंट होगा, या कोई और चीज़ होगी, वो सारी चीज़ें होंगी। फ्रेंड्स इस तरीके से ये स्लज भी निकलता है। ठीक है, बात कर लेते हैं ETP की। ETP क्या होता है फ्रेंड्स, इफ्लुएंट, जैसे आप जानते हो ठीक है फ्रेंड्स, इफ्लुएंट मीन्स होता है प्रवाह, हिंदी में अगर मैं बात करूं तो ये होता है प्रवाह। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं बात करता हूं टी। टी होता है ट्रीटमेंट, जैसा आप जानते हो ट्रीटमेंट मीन्स होता है फ्रेंड इलाज या उपचार। तीसरा होता है प्लांट। प्लांट को हम हिंदी में कहते हैं संयंत्र। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से ETP को अगर हम हिंदी में कहना चाहें तो हम क्या करेंगे, क्या कहेंगे? पानी के प्रवाह द्वारा उपचार संयंत्र या पानी प्रवाह उपचार संयंत्र। पानी हम ट्रीट करते हैं इसमें, तो इसको आप ऐसे कह सकते हो प्रवाह उपचार या इलाज संयंत्र। ठीक है फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा न्यू है आपके लिए। बेसिकली ETP की आवश्यकता क्यों है, क्यों हम इसको लगाते हैं फ्रेंड्स, इसके चार पांच कारण हैं, मैं आपको बताता हूं। देखिए मैंने लिखा हुआ बेसिक नीड नंबर एक, नंबर एक हो गया, सबसे पहले आप जानते हैं कि पानी को शुद्ध करने के लिए या पर्यावरण को शुद्ध करने के लिए, मींस पर्यावरण से मतलब है हमारा जो वाटर पोल्यूशन है उसको रिमूव करने के लिए, यानी जो हम पानी उसमें छोड़ेंगे industry का वो पोल्यूटेड वाटर ना हो, तो पानी को साफ करने के लिए। तो इसमें क्या आता है, जल शुद्धिकरण। ठीक है फ्रेंड्स, हिंदी में। दूसरा, हम पानी को रिसाइकल कर सकते हैं industry में। मान लीजिए हम पानी को गवर्नमेंट बॉडी से खरीद रहे हैं और हमारे पास पानी खरीद करके आता है, तो अब हम उस पानी को क्या करेंगे कि उस पानी को अगर हम रिसाइकल कर पाए, यानी साफ करके फिर से दोबारा यूज कर पाए, तो हमें वहाँ क्या बचेगा, मनी सेविंग, यानी पैसा बचेगा। तो दूसरा हो गया फ़ायदा इसका मनी सेविंग। ठीक है फ्रेंड्स, industry की या मनी, उसकी मनी बचती है। तीसरा, हम जो अगर यदि हम ज़मीन से पानी ले रहे हैं तो हम अपने पानी को बचत करते हैं, यानी जो ज़मीन से पानी लिए जाने वाला है स्वच्छ जल है उसकी मात्रा आप जानते हैं बहुत ज़्यादा कम है। ज़मीन से निकलने वाला ज़मीन का पानी है, पानी की बचत या सेविंग। ठीक है फ्रेंड्स, चौथा हम बात करते हैं, गवर्नमेंट ने कुछ इसकी गाइडलाइंस जारी की हुई हैं कि आप इतना पानी ज़रूर ट्रीट करोगे, यदि आप पानी ट्रीट नहीं करते तो ऊर्जा संरक्षण नहीं होगा। तो इस कारण से हम क्या करते हैं, हमें पेनल्टी पड़ जाती है industry को, और industry पेनल्टी को बचाने के लिए भी संयंत्र लगाती है। तो इसमें क्या बचत होती है, पेनल्टी भी से बचने के लिए।
यानी गवर्नमेंट से जो पेनल्टी लगेगी उससे बचने के लिए भी हम इसको लगाते हैं। और पांचवी चीज़, पानी को रिसाइकल कर लेते हैं, यानी रीयूज कर लेते हैं, रिसाइकल करके यूज यूज करते हैं। तो इसीलिए हम ETP प्लांट को लगाते हैं, जिससे चार पांच काम हमारे हो जाते हैं। पर्यावरण को शुद्ध कर सकते हैं, यानी हम जल को शुद्ध करके एक वाटर पोल्यूशन पे काम करते हैं, ठीक है। दूसरा, पैसे बचते हैं क्योंकि हमें पानी अगर बाहर से खरीद रहे हैं तो खरीदना नहीं पड़ता। तीसरा, पानी की बचत हो जाती है, जो हम ज़मीन से पानी निकालते हैं वो हमें कम निकालना पड़ता है। चौथा, पेनल्टी से बच जाते हैं गवर्नमेंट की, पेनल्टी नहीं लगती क्योंकि गवर्नमेंट ने गाइडलाइंस जारी की की हुई है। और पांचवा, इस पानी को हम रीयूज़ कर लेते हैं, पानी बार बार हमें काम में आ जाता है। नेक्स्ट फिर मैं बात करता हूं फ्रेंड टाइप ऑफ ट्रीटमेंट, यानी इसमें कितने प्रकार के ट्रीटमेंट होते हैं। जैसा मैंने एसटीपी में बताया था, तीन प्रकार के ट्रीटमेंट होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी। इसमें फ्रेंड चार प्रकार के ट्रीटमेंट होते हैं, होते उसमें भी हैं, लेकिन इसमें प्रिलिमिनरी सबसे पहले आता है, प्रिलिमिनरी, फिर आता है प्राइमरी, फिर आता है tertiary, secondary, sorry secondary and then four आता है टर्सरी। यानी चार प्रकार से पानी को इसमें ट्रीट किया जाता है फ्रेंड्स, तब हमें जाके शुद्ध पानी या स्वच्छ जल मिलता है। फ्रेंड्स, ये ETP का ओवरव्यू था। मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको डीपली बताऊंगा कि कैसे, कहाँ कहाँ डोजिंग होती है और किस प्रकार से ये प्राइमरी, प्रिलिमिनरी, सेकेंडरी ट्रीटमेंट होते हैं। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स।